Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में हम लोग देख रहे हैं फिजिकल geography और उस फिजिकल geography में फ़िलहाल जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं हम लोग वो है Geomorphology. Geomorphology के लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने आइसोस्टेसी के बारे में काफ़ी डिटेल्ड डिस्कशन किया था। इसी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और आज हम लोग देखने वाले हैं Earthquake और Tsunami के बारे में। काफ़ी जनरल टॉपिक है, लेकिन ये हमेशा न्यूज़ में भी बनी होती है और एग्जामिनेशन में भी आने की संभावना हमेशा बनी होती है। तो जितने भी कंसेप्ट्स, जितने भी फैक्ट्स और कुछ रिसेंट फिनोमिनाज, इनके बारे में हम लोग देखेंगे, डिस्कशन करेंगे। तो फटाफट शुरू करते हैं। Let us start, let us complete and let us crack. But before that, these are our contact details, these are available courses on YouTube. Test series के लिए आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर एडवांस geography कोर्स के लिए भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके डिटेल्स आपको ईमेल करने पर दे दी जाएंगी। सिलेबस वाइज ऑलरेडी हम लोगों ने सब कुछ देख रखा है। सिलेबस देखना हमेशा काफ़ी ज़रूरी होता है कि आपका कोई भी टॉपिक छूटना नहीं चाहिए, अदरवाइज़ वो एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो जितने भी हम टॉपिक्स हैं, ये टॉपिक, ये टॉपिक, ये टॉपिक ऑलरेडी देख रखे हैं, these are already been completed. Isostasy last class में कंप्लीट कर लिए हैं, माउंटेन बिल्डिंग भी कंप्लीट हो गई है, वोल्केनिसिटी हम लोगों ने कंप्लीट कर रखा है, लेकिन Earthquake और जो Tsunami ये पोर्शन आपका रह गया है जिसको कि हम लोग आज कंप्लीट कर लेंगे। बाकी हमारे जो तीन टॉपिक्स हैं इसमें से ये दोनों टॉपिक एक इंटर रिलेटेड है, सिंगल क्लास में आपको ये कंप्लीट करा दी जाएगी। उसके बाद से एक और अप्लाइड Geomorphology का टॉपिक होगा जिसको कि हम लोग सेपरेटली देखेंगे, और तीसरा टॉपिक ये हम लोग नेक्स्ट क्लास कल ही देखेंगे। इसके अलावा देखिए कल एक क्यू एंड ए सेशन भी रहेगा। क्यू एंड ए सेशन का मतलब ये कि आपके जो भी क्वेश्चंस सेशन के एंड में दिए जाते हैं उनको कैसे लिखना है, उनके answer writing practice only for the past year questions, वो हम लोग एक छोटे से सेशन के दौरान में देखेंगे। तो जितने भी लोग आंसर राइटिंग में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं और अपनी आंसर राइटिंग पावर स्किल को आप बढ़ा सकते हैं। और अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो obviously you can write email to us. Earthquake already आप लोग gs के सेक्शन में पढ़े होंगे कि Earthquake एक शेकिंग है बेसिकली, और ये शेकिंग बेसिकली दो तरीके के वेव के कारण से होती है। एक वेव जो होती है जो बॉडी वेव होती है और दूसरी वेव होती है जो सरफेस वेव होती है। बॉडी वेव में आप लोगों ने देख रखा है कि हमारे पास पी एंड एस वेव्स होती हैं, जिसमें से ज़्यादा फास्टर पी वेव होती है, इसीलिए सबसे पहले पी वेव लोकेट की जाती है, फिर उसके बाद से सेकेंडरी वेव आती है।
जो सरफेस वेव होती है ये भी दो तरीके की होती है। एक होती है जिसे हम रैले वेव बोलते हैं और दूसरी होती है जिसको हम लव वेव या फिर एल वेव बोलते हैं। तो ये दोनों के दोनों टॉपिक भी ऑलरेडी हम लोगों ने देख रखा है जब हम लोगों ने इंटीरियर ऑफ अर्थ के बारे में बात किया था। तो मेक श्योर कि Earthquake में कोई भी अगर आंसर आता है तो आप इन दोनों वेव्स का इंक्लूजन जरूर करिए, क्योंकि ये अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबल होते हैं Earthquake के लिए। इसके अलावा इट विल बी बेटर अगर आप इंटेंसिटी और मैग्नीट्यूड दोनों अलग-अलग तरीके से दिखाएं। बॉडी वेव आपको मैग्नीट्यूड दे रही होती है और जो आपको लव वेव होती है वो इंटेंसिटी दे रही होती है। मैग्नीट्यूड आपको पता ही है कि ये, आ, रिक्टर स्केल पे नापा जाता है, रिक्टर स्केल पे इसको मेज़र किया जाता है, और जो इंटेंसिटी होती है उसको मर्केली स्केल पे नोट किया जाता है। तो ये सब बेसिक फैक्ट्स आप लोगों ने अपने जनरल स्टडीज़ के डिस्कशन के दौरान में आप लोगों ने ये सारी चीज़ें पढ़ी होंगी। Earthquake बेसिकली एक शेकिंग है, या फिर कह लीजिए जो अर्थ का सरफेस है उसकी ट्रेम्बलिंग है, यानी कि एक तरीके से शेकिंग ही कह लीजिए, उसी का एक सिनोनिम वर्ड आप बोल सकते हैं। These are caused by seismic wave. Seismic wave का मतलब जो Earthquake वेव है, इसी को सिस्मिक वेव बोला जाता है। इनफैक्ट अगर आप इंजीनियरिंग सेक्टर में भी अगर आएंगे तो इंजीनियरिंग सेक्टर में भी सिस्मिक वेव ही होती है। इनफैक्ट इसके लिए जब भी जितने सिविल इंजीनियर्स होंगे आपको पता होगा कि इसके लिए एक सेपरेट IAS मैनुअल आती है। तो अगर आपको IAS मैनुअल का पता है तो आप बता सकते हैं, लाइक, uh, IS 800 हो गई या IS, uh, 457 टाइप, कई तरीके की IAS मॉड्यूल्स होती हैं। These are not related with the geography, बिल्कुल अलग चीज़ है। बस आपको ये कंसीडर करना है हमेशा, क्योंकि आजकल प्रीलिम्स में भी काफ़ी डाइवर्स चीज़ें पूछी जा रही हैं, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि कभी भी कोई भी बिल्डिंग अगर बनाई जाती है तो उसमें कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कंसीडर किए जाते हैं बिल्डिंग बनाने से पहले। इसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल एनालिसिस। और इस स्ट्रक्चरल एनालिसिस के दौरान में जो फोर्सेज होती हैं दो तरीके की होती हैं। एक फोर्स होती है जिसको हम लोग डेड फोर्स बोलते हैं, दूसरी फोर्स होती है जिसे हम लाइव फोर्स बोलते हैं। यहाँ पर जो कंसीडर किया जाता है वो विंड के कारण से फोर्स किया जाता है, बाकी जो कंक्रीट मटेरियल, जो डेड मटेरियल होते हैं उनको किया जाता है, जो कि बिल्डिंग को बनाने के दौरान में यूज़ किया जाएगा। इसके अलावा एक और होता है जो Earthquake के कारण से होती है। Earthquake के कारण से प्री स्ट्रेस्ड मटेरियल भी बनाए जाते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको प्रीलिम्स में हेल्प कर सकती हैं, तो इसलिए इस तरीके के छोटे-मोटे फैक्ट जो फन फैक्ट बोले जाते हैं, these are actually called as fun facts, hashtag fun fact. तो ये फन फैक्ट्स हमेशा आप तैयार रखिएगा। इनफैक्ट कहीं पर भी मिले तो ये कहीं ना कहीं आपको प्रीलिम्स में हेल्प कर रहे होते हैं। तो इसको हटाते हैं हम लोग, वापस से अपने Geography Optional की ओर में आते हैं। तो these are the earthquake waves that are generated due to sudden movement, and this sudden movement ये भी Earthquake हो गया, यानी कि एंडोजेनेटिक फोर्सेज हो गए। तो आप जो एंडोजेनेटिक फोर्स वाला फ्लो चार्ट है वो भी इंक्लूड कर सकते हैं जब भी कोई भी आंसर Earthquake से रिलेटेड लिखना हो तो।
आगे अगर देखें तो ये या तो अर्थ के क्रस्ट से स्टार्ट होती है या फिर मेंटल से स्टार्ट होती है। यानी कि हमारे पास दो तरीके का सिस्टम आ गया, एक हो गया जो क्रस्टल हो गया और दूसरा हो गया जो मेंटल हो गया। और ये मेंटल में भी हमारे पास दो तरीके से, एक अपर मेंटल हो सकती है और एक इसके मिडिल वाला मेंटल कह सकते हैं आप। अगर Earthquake क्रस्ट से जनरेट हो रही है तो इसको हम लोग बोलते हैं मॉडरेट Earthquake, मॉडरेट, या फिर इसी को आप शैलो Earthquake भी बोल सकते हैं। अगर ये अपर पार्ट से, मेंटल के अपर पार्ट से होती है तो इसको हम लोग इंटरमीडिएट Earthquake बोलते हैं। और अगर ये मेंटल, इनर मेंटल से होती है या फिर मेंटल पार्ट से, प्योर मेंटल पार्ट से अगर होती है तो इसे डीप फोकस कहा जाता है। आपको फोकस और एपी सेंटर के बारे में पता होगा ऑलरेडी, ये काफ़ी बेसिक है तो ये डिस्कशन हम लोग यहाँ नहीं करेंगे। ऑलरेडी आप लोगों को पता होगा कि फोकस जहाँ से स्टार्ट होती है, एपी सेंटर जो परपेंडिकुलरली सरफेस पे पॉइंट होती है। सिस्मोग्राफ या सिस्मोमीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि Earthquake को डिटेक्ट करता है और उसे रिकॉर्ड करता है। कुछ Earthquake के यहाँ पर जो है एग्जांपल्स दिए गए हैं, जैसे आप देख सकते हैं कि फोकस जहाँ से स्टार्ट हो रही है, these are the tremors, ये वो ट्रिमर्स हैं जो आगे मूव कर रही हैं। इसमें पी वेव भी है, एस वेव भी है और एल वेव भी है। तो पी और एस वेव ऑब्वियसली ट्रेवल करेगा, जब ये सरफेस पे स्ट्राइक कर लेगा तो सरफेस वेव में कन्वर्ट हो जाएगी, फिर अल्टीमेटली ये सरफेस वेव में बदल जाएगी। क्लियर? यहाँ पर भी आप फोटो देख सकते हैं कि ये हमारी सरफेस है जहाँ पर हमारे पेड़ पौधे उगे हुए हैं। यहाँ पर एक कोई फॉल्ट होती है और उस फॉल्ट पे सेंटर बनता है, this is the centre from where, जहाँ से Earthquake स्टार्ट हो रही है। इसके परपेंडिकुलर पॉइंट पे this is the epicentre. तो कभी भी आप न्यूज़ सुनेंगे वहाँ पर लिखा रहता है कि आखिर कहाँ से ये स्टार्ट हुआ है, यानी कि Earthquake का फोकस कहाँ है। तो कभी भी फोकस के बारे में बात नहीं होती है, बात होती है कि Earthquake का एपी सेंटर कहाँ पर लोकेट किया गया है। जैसे हिमालय में होता है तो या तो कुनलुन शान में हो रहा है, या हिंदू कुश में हो रहा है, या फिर, अ, सुलेमान रेंज में हो रही है। तो इस तरीके से बोला जाता है कि इसका एपी सेंटर ईरान में लोकेट किया गया है, या फिर नेपाल में लोकेट किया गया है, या फिर चाइना में लोकेट किया गया है। तो ये सीन होता है जो Earthquake से रिलेटेड होता है। तो जो पॉइंट होती है जहां से एनर्जी रिलीज होती है उसे हम लोग फोकस बोलते हैं, या फिर इसे ही हाइपोसेंटर बोलते हैं। तो देखिए ये जो इसके सेकेंडरी नेम्स होते हैं जनरली पॉपुलर ज़्यादा नहीं होते हैं, इस वजह से UPSC इन्हीं वर्ड को पिक करती है। तो मेक श्योर कि आपको ये सारे भी छोटे-छोटे पॉइंट जो हैं वो तैयार रहें। जैसे हाइपोसेंटर हो गया कि क्या चीज़ होती है एक तरीके से, फोकस ही होती है, फोकस का ही दूसरा नाम हाइपोसेंटर है। इसके अलावा जो डायरेक्टली परपेंडिकुलरली जो सरफेस पे होते हैं उसे एपिसेंटर बोल देते हैं। A line connecting all the point, जितने भी एक सिंगल एक जैसी इंटेंसिटी के जो Magnetic, not magnetic, earthquake lines जो होती हैं उसको हम लोग बोलते हैं आइसोसिस्मिक। सिस्मिक से आप वैसे ही आप पकड़ सकते हैं कि ये Earthquake से रिलेटेड है, और आइसो का मतलब आपको पता ही होगा कि बराबर, इक्वल, जैसे iso bar equal pressure, isochoric जैसे कि इक्वल एक तरीके से वॉल्यूम, आइसोथर्मल तो एक तरीके से आपकी टेम्परेचर बराबर। तो ये सारी चीज़ें आपको पता है। आगे अगर बात किया जाए तो we have some more things, one second. Yes, usually a major और even moderate earthquake of shallow focus is followed by many lesser earthquake, जिसे आफ्टर शॉक्स बोला जाता है। अब ये क्या चीज़ होती है, देखिए, एक वेव आई आगे, एक वेव आई। अब ऐसा नहीं है कि ये wave, this wave will terminate, यहाँ खत्म हो जाएगी, नहीं, टर्मिनेट नहीं होगी, खत्म नहीं होगी, इसके पीछे दूसरी वेव भी आ रही है, सिमिलरली तीसरी वेव भी आ रही है। इसी कारण से जब भी कोई भी Earthquake कहीं लोकेट किया जाता है तो उसके बाद से एक वार्निंग जनरेट कर दी जाती है कि आप लोग प्रिपेयर्ड रहिए, कुछ और भी ट्रिमर्स आ सकती हैं। और जनरली ऐसा भी होता भी है कि एक बार अगर आप Earthquake फेस कर रहे हैं, फील कर रहे हैं, तो लगातार दो तीन Earthquake आपको लगातार मिल जाएगी। इनफैक्ट दिल्ली वालों, आपको पता भी होगा कि दिल्ली में लगातार कंटिन्यूअसली ट्रिमर्स वगैरह फेस करते रहते हैं, क्योंकि दिल्ली भी काफ़ी ज़्यादा आजकल जो है वो फॉल्ट जोन में आ जा रहा है, उसके ट्रिमर्स पहुंच जा रही हैं। हालांकि इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है बट स्टिल आती हैं। जितने भी लोग थर्ड मंजिल मतलब थर्ड, अ, स्टोरी वगैरह पे होंगे उनको भी एक वाइब्रेशन फील होती होगी। ये वाइब्रेशन एक्चुअल में Earthquake की वाइब्रेशन नहीं है, this is because of the noise जो कि एयरवेज के कारण से होती हैं। तो इनके कारण से वाइब्रेशंस होती हैं और उसके कारण से भी थोड़ी मोड़ी बिल्डिंग में शेकिंग होती है। तो अगर बहुत पुरानी बिल्डिंग है, मतलब कि फिफ्टी सिक्सटी ईयर्स की बिल्डिंग है अगर, तो फिर वो इस तरीके की नॉइज से भी शेक कर सकती है। This is not actually earthquake, ये Earthquake नहीं होती, अलग चीज़ होती है। आगे अगर देखेंगे, one second, okay, so a mild earthquake precede with the violent shaking movement of earthquake is known as first shock. तो ये सब कुछ टेक्निकल नेम्स हैं जिनको आप लोग ध्यान में रखिएगा कि अगर मान लीजिए एक माइल्ड Earthquake के बाद में एक बढ़िया Earthquake आ जाता है, उसे फर्स्ट शॉक बोला जाएगा, आफ्टर शॉक बोला जाएगा, छोटी छोटी ट्रिमर्स बाद में आएंगी। Clear? Large number of small earthquakes may occur in a region for months without a major earthquake. छोटी मोटी चीज़ें आ सकती हैं, तो यही यहाँ पर जैसे कि लॉकडाउन फेज में अप्रैल मई मंथ के दौरान में Earthquake बहुत ज़्यादा आ रहा था दिल्ली में, और ये वही एक तरीके से आप रीज़न कह सकते हैं। अब आती है कौन-कौन से कारण होते हैं Earthquake के। तो Earthquake के लिए आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी एक तरीके से फोटोग्राफ के थ्रू डिस्कस की गई है।
तीन तरीके की चीज़ें हो सकती हैं, या तो प्लेट डाइवर्ज कर रही होगी, this is the diverging plate. Plate diverge करने के कारण से नीचे जो मेंटल प्लूम है, मैग्मा है, वो निकल करके आएगा, इस कारण से भी Earthquake आ सकती है, because of the stretching energy liberate होगी, जनरेट होगी और उस तरीके से भी Earthquake आ सकती है। दूसरी, ट्रांसफॉर्म फॉल्ट के कारण से ट्रांसफॉर्म हो रही होगी एक दूसरे से, फ्रिक्शनल एनर्जी जनरेट होगी जो कि अगेन Earthquake के फॉर्मेट में निकलेगी। या फिर कन्वर्जेंट बाउंड्री हो सकती है, कन्वर्ज करेगी, एक लोग नीचे जाएंगे सबडक्शन जोन में और फिर अल्टीमेटली अगेन मैग्मा यहाँ पर राइजिंग नेचर में आ जाएगा और यहाँ पे फिर Earthquake आ जाएगी। इनफैक्ट टकराने पे ही Earthquake बन जाएगी। तो यहाँ पर एक तरीके से तीन तरीके की Earthquake आ सकते हैं। एक टकराने पे जो कि शैलो नेचर का रहेगा, फिर नीचे इंटरमीडिएट रेंज का रहेगा जब ब्रेक होगा, और फिर नीचे बेनियॉफ जोन पे आपको डीप Earthquake मिल जाएगा। तो यहाँ पर तीन तरीके के जो डाइवर्जिंग है, यहाँ पर शैलो टाइप का केवल, क्योंकि केवल और केवल टकराने पे मिल रहा है। ट्रांसफॉर्म में शैलो टाइप का, क्यों? क्योंकि खाली और खाली फ्रिक्शन के कारण से जनरेट हो रही है। तो हमारे पास जो टोटल Earthquake होते हैं बेसिकली वो कई तरीके के होते हैं, मतलब कई कारण होते हैं। एक उसमें से होती है फॉल्ट जोन। फॉल्ट का मतलब यही है कि कहाँ पर क्रैकिंग आ सकती है या आ गई है। तो ये जनरली क्या होती है, जहाँ कहीं भी प्लेट मार्जिन्स होते हैं या प्लेट आपस में ब्रेक होते हैं या प्लेट आपस में इंटरैक्ट कर रहे होते हैं, तो वहाँ पर ये फॉल्ट जोन तैयार हो जाता है। इसके लिए एक थ्योरी भी दी गई थी जिसे बोलते हैं इलास्टिक रिबाउंड थ्योरी। अभी हम लोग देखेंगे रीड साहब के द्वारा दिया गया है क्या है थ्योरी। दूसरी है हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। ये क्या चीज़ है, देखिए आप लोगों ने सुना होगा कि डैम बनाने के कारण से फिर Earthquake आती है। This is a dam, जैसे मान लेते हैं कि ये ग्रेविटी डैम है सपोज। तो एक साइड में क्या होता है कि आपने वाटर को रोक लिया है सपोज। वाटर को रोकने के कारण से यहाँ पर क्या-क्या फोर्स लग रही है, एक फोर्स तो इसका mg लग ही रहा है, इसके कारण से जो वाटर है इसकी भी अपनी मास है, अपनी एनर्जी है, अपना मास लेगा। लेकिन यहाँ पर जहाँ इंटरैक्शन हो रही है इस पॉइंट पर वाटर के पास अपनी एक हाइड्रोस्टैटिक फोर्स भी होती है जो लगातार यहाँ पर लगा रही है। तो इस हाइड्रोस्टैटिक फोर्स का अपना एक रिजल्टेंट फोर्स होगा जो कि एक अलोंग द वाटर लाइन या फिर कह लीजिए कि जो भी फ्लो है उसके अकॉर्डिंग में लग जाएगा, जिसे हम लोग बोलते हैं हाइड्रोस्टैटिक फोर्स। इस हाइड्रोस्टैटिक फोर्स के कारण से इस पॉइंट के अलोंग, ये पॉइंट आपको दिख रहा होगा, इस पॉइंट के अलोंग में एक टॉर्क जनरेट हो जाएगी और ये टॉर्क अल्टीमेटली इसको Earthquake दे सकती है। तो this is the hydrostatic force जिसके कारण से हमें Earthquake आने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है उन रीजन पे जहां पर भी डैम बनाया गया। इसीलिए डैम बनाने पर वहां के आसपास के रीजन्स को हटा दिया जाता है, रिहेबिलिटेट कर दिया जाता है जो भी यहाँ की पॉपुलेशन होती है। इसके अलावा प्लेट टेक्टोनिक्स ऑलरेडी इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर ही लिए। वोल्केनिक एक्टिविटी अगेन डिस्कस्ड, आपको चीज़ें पता ही लग गई हैं। एक और होती है ह्यूमन इंड्यूस्ड Earthquake, जैसे माइनिंग करनी है, डायनामो आपने लगा दिया, वहाँ पर उसकी जो भी शेकिंग होगी, ट्रिमर्स आएगी, उसके कारण से Earthquake आती है तो वो Earthquake हो जाएगा। सिमिलरली अगर कोई और भी काम करते हैं, मान लीजिए ड्रिलिंग कर रहे हैं, एनर्जी आप इंपार्ट कर रहे हैं और यही एनर्जी फिर अगेन वेव्स के फॉर्मेट में Earthquake को जन्म देगी। या फिर अगर मान लीजिए कोई भी दो शिप्स आपस में टकराई, वो भी एनर्जी लिबरेट करके Earthquake को जन्म दे सकती हैं। इलास्टिक रिबाउंड थ्योरी के बारे में अगर बात किया जाए तो ये रीड साहब के द्वारा दिया गया था। इनका पूरा नाम था एच एफ रीड, नाम याद रखिएगा। इन्होंने कहा कि देखिए जो क्रस्ट है, यानी कि जो लिथोस्फीयर है, they are actually capable of withstanding certain stress to a point beyond which the crust goes through a series of deformation. किसी एक सरफेस पे कहीं पर भी मान लेते हैं this is, ये मान लेते हैं कोई एक वॉल है, इस पे आपने मान लेते हैं जेसीबी चला दी। अब जेसीबी आप चला रहे होंगे तो एक बार पहले जब प्रहार करेंगे, पहली बार जब अटैक करेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि वॉल टूटे, फिर आप क्या करेंगे, लगातार इस पर अटैक करते रहेंगे। तो इस वॉल की अपनी एक क्षमता होती है। हर सीमेंट अंबुजा सीमेंट नहीं होता, अंबुजा सीमेंट की भी अपनी एक स्ट्रेंथ होती है। तो अंत में क्या होगा, अंबुजा सीमेंट भी हार मार जाएगा और फिर अपने आप को तोड़ लेगा। सेम वही चीज़ यहाँ पर भी है कि यहाँ पर क्रस्ट यानी कि जो लिथोस्फीयर एक तरीके से, वो भी एक कुछ हद तक स्ट्रेस को फील करता है, कुछ हद तक फोर्सेस को एब्जॉर्ब करता है, लेकिन उसके बाद ये डिफॉर्म हो जाता है। डिफॉर्म का मतलब अंबुजा सीमेंट टूट गई। अनटिल it yield, जैसे कि आप लोगों ने स्ट्रेस स्ट्रेन का कर्व भी अगर ट्वेल्थ में पढ़ा होगा तो this is इस तरीके का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व होती है, जहां पर ये यील्ड पॉइंट होती है और यहां पर रप्चर पॉइंट होती है। तो यील्ड का मतलब ये होता है कि जहां पर ये ब्रेक हो गया है लेकिन टूटा नहीं है, ब्रेक हुआ है। तो ये ब्रेक होना, टूटना, ये मटेरियल फेलियर की कहानी होती है, जहां पर बॉन्ड ब्रेकिंग होती है और यहां पर पूरा मटेरियल ही ब्रेक कर जाता है। तो यहां पर ये सिस्टम पहले फोर्स को एब्जॉर्ब करेगा, फोर्स को एब्जॉर्ब कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है, यहां पर यील्ड कर गया, मतलब मटेरियल फेल हो गया। आगे अब ये टूट जाएगी। यहां पर क्रैकिंग आती है, यील्ड करने के बाद क्रैकिंग आ जाती है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि बिल्डिंग में कोई आप में से सिविल इंजीनियरिंग होगा तो सिविल इंजीनियरिंग का मतलब ये नहीं होता है कि Earthquake आएगी तो फिर वो बिल्डिंग खड़ी की खड़ी रहेगी। ऐसा केवल पिक्चर में होता है, मूवीज में होती है, रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता है। रियल लाइफ में Earthquake और सिविल इंजीनियरिंग का नाता यही है कि अगर Earthquake आती है तो उसके अंदर में जो फंसा हुआ आदमी है, उसके अंदर में जो भी ह्यूमन है, उसकी डेथ नहीं होनी चाहिए। यही होता है केवल और केवल सिविल इंजीनियरिंग का काम। अगर Earthquake आ रही है, क्रैक आएगी, और ये बहुत ही नॉर्मल है, नेचुरल है, क्रैक आएगी, लेकिन सिस्टम फेल नहीं होगा, यानी बिल्डिंग कोलैप्स नहीं होगी। अगर कोलैप्स होती है तो वो सिविल इंजीनियरिंग की फॉल्ट है। क्रैक आना ये कोई फेलियर नहीं है।
अगर आप क्रैक को भी रोकना चाहते हैं तो आपकी बिल्डिंग की कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, वो अलग सिस्टम हो जाएगा। लेकिन अगर आप क्रैक को रखते हैं, क्योंकि Earthquake रोज़ तो नहीं आता है, कभी आ गया तो आ गया, अदरवाइज Earthquake कोई जनरल फिनोमिना नहीं होती है। अगर जनरल होती तो फिर जापान टाइप के घर बन रहे होते, तो इंडिया में ऐसा सीन नहीं है। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी यही कहा गया है कि it yields and break into sudden snapping of earth crust, the slab go through a series of vibration before it comes to rest finally and these vibration manifest earthquake. तो यहाँ पर जब ये यील्ड कर जाएगा फिर आगे हमें शॉक्स फील होना शुरू हो जाएंगे। शॉक का मतलब धरती पे आपको एक अजीब सी कन्वर्जिंग करंट टाइप की दिखेगी, मतलब आपको एक हिलती हुई शेकिंग टाइप की दिखेगी और अल्टीमेटली बिल्डिंग कोलैप्स हो सकती है। सेम वही चीज़ क्रस्ट के साथ में है कि यहाँ पर मान लेते हैं कि वेव्स आ रही हैं, वेव्स आई, ये वेव्स आ रही हैं और अल्टीमेटली सरफेस पर स्ट्राइक करके सरफेस को भी शेक कर दे रही है और ये एक, एक समय तक ये एब्जॉर्ब करेगा, इस चीज़ को रोकेगा, लेकिन जब डिफॉर्म हो जाएगी, जब यील्डिंग हो जाएगी तो उसके बाद से फिर ये सिस्टम फेल हो जाएगा, Earthquake आ जाएगी। और यही पूरी की पूरी इस रीड की थ्योरी के द्वारा कहा गया है। ये रीड की थ्योरी की इनफैक्ट सिविल इंजीनियरिंग में भी इसको पढ़ाया जाता है। This theory also, this theory though not incorrect, it hardly a comprehensive insight into the nature of the force that cause the earthquake. अब यहां पर इन्होंने कहीं से भी वेव्स के बारे में बात नहीं किया है, लेकिन इन्होंने मटेरियल फेलियर के बारे में एक आइडिया दिया है। तो this is something like material science. It does not tell why do we have such forces and why do earthquake distribution has a defined pattern on the earth. तो इन्होंने कोई भी Earthquake के बारे में नहीं बताया, जैसा कि ऑलरेडी हम लोगों ने देखा कि इन्होंने वेव्स के बारे में तो बात किया नहीं है, तो इन्होंने ना तो पैटर्न बताया और ना ही कोई इस तरीके के फोर्सेस के बारे में बताया। आगे अगर बात करें हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ Earthquake के बारे में, तो हमारे पास अलग-अलग तरीके के क्लासिफिकेशंस हैं, जैसे classification based on causative factor. अब दो तरीके से कॉज हो सकती है, दो तरीके से कारण हो सकते हैं, एक नेचुरल कारण और दूसरा आर्टिफिशियल कारण या फिर एंथ्रोपोजेनिक रीजंस बोल सकते हैं आप। नेचुरल में एज यूजुअल जैसे वोल्केनिक इरप्शंस, वोल्केनिक के कारण से Earthquake, टेक्टोनिक यानी plate tectonic, isostasy already last class में डिस्कस किया हम लोगों ने आइसोस्टेसी में कि यहाँ पर भी सडन चेंजेस आएंगे, उस सडन चेंजेस के कारण में Earthquake आ सकती है। फिर होती है प्लूटोनिक Earthquake. प्लूटोनिक का मतलब एक तरीके से वोल्केनो का ही पार्ट है, लेकिन ये इंट्रूसिव है। इंट्रूसिव का मतलब कि धरती के अंदर में ही केवल और केवल ये रह गई है, बाहर नहीं निकल पा पाई है। कब होगा ऐसा? जब नीचे ग्रेनाइट मटेरियल आए।
अगर ये बसाल्टिक मटेरियल रहेगा तो बाहर निकल सकता है, लेकिन ग्रेनाइट मटेरियल पे ये बाहर नहीं निकल सकता है। बोवेंस रिएक्शन में आप लोगों ने ये सब चीज़ें पढ़ी हुई हैं। क्लियर? दूसरा जो क्लासिफिकेशन है वो बेस्ड ऑन the focus है, जैसे मॉडरेट या फिर इसे ही आप शैलो भी बोल सकते हैं। दूसरे इंटरमीडिएट और फिर डीप। इसके अलावा ह्यूमन कैजुअलिटी को लेकर भी, भी क्लासिफिकेशन की जाती है। हालांकि उतना अच्छा क्लासिफिकेशन नहीं है because यहाँ पर मोर्टेलिटी से रिलेटेड बातें हैं। एक होती है जिसे मॉडरेट Earthquake बोलते हैं, मॉडरेट हजार्डस, जहाँ फिफ्टी थाउजेंड से कम डेथ होती हैं। हाईली हजार्डस फिफ्टी थाउजेंड से एक लाख के बीच में, और एक लाख से ज़्यादा डेथ होती है तो उसे मोस्ट हाई हजार्डस बोला जाता है। तो ये कुछ क्लासिफिकेशन है Earthquake का जो कि इंपॉर्टेंट था, जानना चाहिए आप लोगों को। ये देखिए शैलो फोकस, इंटरमीडिएट फोकस और डीप फोकस ऑलरेडी हालांकि हम लोगों ने इसके बारे में बात कर ही लिया है। जो सरफेस पे कोलिजन होती है उस कोलिजन के कारण से जो Earthquake जनरेट होती है उसे शैलो फोकस बोलते हैं। जहां पर सबडक्शन जोन आती है वहां पर इंटरमीडिएट होता है, जैसे आप देख सकते हैं वहादी बेनिहाफ जोन है। अल्टीमेटली जहां पर ये ब्रेकिंग हो जाती है उसको हम लोग डीप फोकस कहते हैं, और ये एंड ऑफ the plate जहां पर भी ये मेंटल में नीचे चली गई है वहां से स्टार्ट होती है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ the Earthquake के बारे में अगर देखें तो अर्थ का जो मेजर Earthquake है वो मेनली टेक्टोनिक बेल्ट के अलोंग ही होती है, जैसे कि कॉन्टिनेंटल प्लेट मार्जिन हो गई या फिर ओशियानिक प्लेट मार्जिन, या जहां पर भी प्लेट आपस में इंटरैक्ट कर रही हैं। जरूरी नहीं है कि मेजर प्लेट ही हो, this is mainly, ये मेनली ऐसे रीजन्स में होता है, लेकिन माइनर प्लेट के भी इंटरेक्शन पे हो सकता है। बस वो छोटे मोटे हल्के Earthquake होती है, उनकी इंटेंसिटी कुछ खास नहीं होती है। मोस्ट ऑफ द Earthquake जो जनरेट होती है, जैसे कहाँ कहाँ पर, एक होती है जहाँ zone of young folded mountain होती है, या फिर आप इसे बोल सकते हैं कि एक तरीके से कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट इंटरैक्शन। दूसरी जो होती है वो zone of fracturing and faulting. तीसरी होती है zone of junction of continental और ओशियनिक मार्जिन। हालांकि ये भी फोल्ड माउंटेन का ही एक टाइप है, बट फिर भी इसको अलग तरीके से लिख दिया गया है क्योंकि ऊपर कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट इंटरैक्शन को कंसीडर किया गया है। फिर होती है जोन ऑफ एक्टिव वोल्केनो, जहां पर वोल्केनिक इरप्शंस हो रहे हैं। अलॉन्ग डिफरेंट प्लेट बाउंड्रीज भी हो सकती हैं। द मोस्ट इंपॉर्टेंट Earthquake जो होती है कुछ कुछ एरियाज हैं, जैसे सरकम पैसिफिक बेल्ट। इस सरकम पैसिफिक बेल्ट के बारे में हम लोगों ने इवांस की थ्योरी के दौरान भी डिस्कस किया था, which affect most populated coastal region around the Pacific Ocean. इसे ही हम लोग पैसिफिक रिंग ऑफ फायर भी बोलते हैं। This is Pacific ring of fire. क्यों? क्योंकि यहाँ पर इंटरेक्शंस बहुत ज़्यादा है और वोल्केनिक इरप्शन काफ़ी ज़्यादा होते हैं।
तो फॉर एग्जांपल जैसे कि न्यूजीलैंड हो गया, न्यू गिनी हो गई, Japan, Aleutian Island, Alaska and western coast of North and South America. Clear? Seismic activity is by no means uniform, हर जगह पर सेम नहीं होती है, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग है। This is quite usual and quite normal. जैसे कि मान लेते हैं कि यहाँ पर कहीं पर फोकस है, अब सीधी सी बात है इस पॉइंट के लिए जो डिस्टेंस है वो रेडियली ही मिलेगा। अब यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो मिनिमम रहेगी आपको, because this is perpendicular. Similarly अगर इस पॉइंट पे अगर आएंगे तो यहाँ पर जाते जाते इसकी एनर्जी ऑलरेडी खत्म हो चुकी है, तो इस पॉइंट पे कुछ खास Earthquake फील नहीं होगा। लेकिन जो परपेंडिकुलर है, एपी सेंटर है, वहाँ सबसे ज़्यादा होगा। क्यों? कम डिस्टेंस चलना पड़ा है, एनर्जी ज़्यादा पड़ी हुई है। आपको पता ही है कि काइनेटिक एनर्जी इसके पास अभी पड़ी हुई है। अब ये काइनेटिक एनर्जी Earthquake एनर्जी में या सिस्मिक एनर्जी में कन्वर्ट होगी। अगर काइनेटिक एनर्जी सपोज किसी के पास 100 जूल एनर्जी है और काइनेटिक एनर्जी 80 जूल यूज कर ले गई, तो केवल 20 जूल का ही तो केवल और केवल प्रॉब्लम है। इस, इसके कारण से ही जो इंटेंसिटी आ रही है उसके कारण से ही Earthquake आएगी। सपोज इस वेव को ट्रैवल करने में पूरी की पूरी 100 जूल एनर्जी यूज हो गई, तो यहाँ पर तो Earthquake पता भी नहीं चलेगा। Getting the point? Because of many place of circum Pacific belt as associated with volcanic activity, जैसा कि हम लोगों ने यहीं पर देखा पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में, यहाँ पर पैसिफिक रिंग ऑफ फायर इसे बोल दिया जाता है। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर ये जो होता है 68% ऑफ ग्लोबल Earthquake को ये रिपोर्ट करता है। दूसरी जो बेल्ट है वो अल्पाइन बेल्ट है। अल्पाइन बेल्ट का मतलब जो टर्शरी एरा में माउंटेन्स बनी हैं, जैसे कि हिमालयाज एंड आल्प्स। यहाँ पर चूंकि ये यंग फोल्ड माउंटेन है, इस कारण से यहाँ पर इंटरेक्शन अभी भी चल रहा है और इस इंटरेक्शन के कारण एनर्जी जनरेट होगी और इस एनर्जी के कारण से 15% ऑफ Earthquake लोकेट किए जा रहे हैं। यानी 68% जो सरकम पैसिफिक बेल्ट पे हो रही है, 15% आपको बाकी मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपके 83% ऑफ the जो Earthquake है वो दो ही रीजियन में ही है। इनफैक्ट तीन आप बोल सकते हैं, क्योंकि Alps is basically in Europe. एक आपको हिमालय मिल जाएगा जो एशिया में है, और पैसिफिक रिंग ऑफ फायर तो पूरा का पूरा एक जोन ही है। बचे हुए जो 17% हैं वो अलग-अलग एरियाज पे जो छोटे-छोटे फॉल्ट्स होते हैं वहां पर आती रहती है। Mid world mountains extend parallel to the equator from Mexico across the Atlantic Ocean and Mediterranean Sea. तो बाकी जितने भी बचे हुए जो टर्शरी पीरियड के जो माउंटेन्स हैं, कॉकस माउंटेन, एंडीज, रॉकीज, जितने भी माउंटेन्स हैं वहां पर भी हमें सेम टाइप की Earthquake आती मिलती है। There also are striking connected belt of seismic activity oceanic ridge के दौरान में, जैसे कि हमको आर्कटिक ओशन में, एंटार्क्टिक ओशन में, इन सब जगहों पर भी देखने को मिलती रहती है।
ये एक डिस्ट्रीब्यूशन है जो आपके बुक में, मटेरियल में दिया गया है। देख सकते हैं यहाँ पर कहाँ कहाँ Earthquake आ रही है, ये आप देख सकते हैं, this is north America. और ये पूरा का पूरा जो जोन है, जो कॉर्डिलराज है, सी सी आर पढ़ा होगा आपने, C C R coast cascade and Rockies, यहाँ पर सीरिया नेवाडा यहाँ पर, एंड then फिर एंडीज के पूरे इलाके में, और ये जो आइलैंड्स यहाँ पर हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर छोटे-छोटे और भी मिल जाएंगे। फिर आपको एक पूरी की पूरी यहाँ पर बेल्ट मिल जाएगी जो कि बेसिकली मिड ओशियानिक रिज है, जहाँ पर Earthquake मिल सकती हैं, Tsunami को ये जनरेट कर सकती हैं। इसके बाद ये पूरा रेंज, ये रेंज ऐसा है जहाँ पर आपको मिलेगी पैसिफिक रिंग ऑफ फायर बन जा रहा है। हालांकि ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है नहीं, this is something else. यहाँ पर आपको पैसिफिक रिंग ऑफ फायर मिल जाएगी। तो ये पूरा का पूरा जोन, एंड यहाँ पर भी कुछ फॉल्ट हैं जिसके कारण से यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये फोटो आप अपने दिमाग में एकदम कैच करके रखिएगा, this is very important. जब भी आपको Earthquake से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन लिखना हो, ये मैप जरूर आप बनाइए, काफ़ी अच्छा एक डिपिक्शन है यहाँ पर। इसके अलावा देखिए ये कलरफुल मैप है जहाँ पर मोरलेस चीज़ें वही दी हुई हैं। एरिया आप देख सकते हैं मोरलेस चीज़ें वही हैं, बस यहाँ पर क्या है कि कलर्ड फॉर्मेट में है और पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन इनका भी अच्छा है। भुज एयर, भुज के बारे में अगर बात करें तो देखिए ये वो लोकेशंस हैं जहाँ पर भुज की मेनली Earthquake आई थी और ट्रिमर्स जनरेट हुई थी। एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या थी कि भुज जियोलॉजिकली या ज्योग्राफिकली कंसिडरेशन में नहीं था कि यहाँ पर कभी Earthquake भी आ सकती है, लेकिन Earthquake आई। Earthquake आने के कारण से फिर अल्टीमेटली काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर तबाही भी हो गई थी। तो आप तबाही को भी देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा तबाही हुई है। हालांकि ये पिक्चर पीछे चला गया है, ब्रेकडाउन ऑफ द बिल्डिंग हुई थी। अगर इस प्रॉब्लम को देखें कि आखिर में ये जो Earthquake आई थी, जो भुज में Earthquake आई थी, वो आखिर में आई क्यों थी, तो जब Earthquake आ गई, प्रॉब्लम्स हो गई, उसके बाद से फिर इसकी स्टडी की गई, जियोलॉजिकल स्टडी की गई और फिर वहाँ से कंक्लूजन्स निकाले गए। 26 जनवरी 2001 को जब पूरा भारत फिफ्टी फर्स्ट रिपब्लिक डे सेलिब्रेट कर रहा था, तो नियर अबाउट 850 के अराउंड में यहाँ पर Earthquake आई थी और मेजर डिजास्टर हुआ था। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी, बहुत सारे लोग मारे गए थे। और ट्रिमर्स भी हालांकि कुछ ज़्यादा नहीं थी, 7.7 की थी, ज़्यादा ही होती है बट उतना कुछ खास नहीं था। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ये थी कि ये घर स्लमिंग, स्लम एरिया थे एक तरीके से, बहुत ही कोजी थे, पास पास थे, और यहाँ पर वार्निंग सिस्टम नहीं जनरेट होने पाया, जिसके कारण से लोग जान नहीं पाए और अल्टीमेटली वहीं पर फंस करके इनकी डेथ हो गई। मेन रीज़न जो था वो सी फ्लोर स्प्रेडिंग था, और इस सी फ्लोर स्प्रेडिंग के कारण से यहाँ पर कई सारे फॉल्ट जनरेट हुए थे। और ये फॉल्ट ऐसा माना जाता है कि ये जो है री, अ, मतलब कि ये डेड फॉल्ट्स हैं, ये कभी एक्टिव नहीं है, लेकिन वो रीएक्टिवेट हो गए थे। इसमें मेनली दो तरीके के फॉल्ट हैं। एक फॉल्ट है जो 200 किलोमीटर लॉन्ग और 100 किलोमीटर वाइड है, जो कि ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में फैला हुआ है, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में, और ये मेनली अहमदाबाद और भुज से होकर के गुजरता है। जो दूसरी फॉल्ट है वो 500 किलोमीटर लॉन्ग और 100 किलोमीटर वाइड है, जो कि नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में जाता है।
और ये जो मूव करता है वो मेहसाना, बड़ौदा इस एरिया से गुजरता है। इसे कैम्बे ग्रैबन भी बोला जाता है। दीज सबटेरेनियन फॉल्ट्स इंटरसेक्ट करते हैं एक दूसरे को कहाँ पर, जो विलेजेस हैं उनके नाम दिए गए हैं, and they become the pivot of seismic events यहीं पर, और ये एक्टिव हो जाते हैं because of the plate movement यानी सी फ्लोर स्प्रेडिंग। तो विलेज का नाम याद रखने की ऐसा जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ पर जो फॉल्ट्स हैं वो आपको ध्यान में रखिएगा, उसकी लेंथ, उसकी विथ, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन पूछे भी जा सकते हैं आपसे इससे रिलेटेड, या anyhow you can use this fact अपने आंसर में कहीं पर भी आप यूज कर सकते हैं। इंडिया के सिस्मिक जोन को भी आप देख सकते हैं। हम लोगों ने पहले सिस्मिक जोन वन भी बना के रखा हुआ था, लेकिन बाद में जोन को हटा दिया गया है। अब जोन टू से स्टार्ट होता है, ये ध्यान में रखिएगा। इंडिया में सिस्मिक जोन टू से स्टार्ट होती है, टू थ्री फोर फाइव। फाइव वो है जहां पर हाईएस्ट सिस्मिक जोन है, और जनरली कहां पर मिलेगा ये? बाय डिफॉल्ट आपको पता है कि ये हिमालयन रेंज में ही मिलना चाहिए, क्योंकि ये ओ फोल्ड माउंटेन है यहाँ पर। तो ये फोल्ड माउंटेन हिमालयन रीजन में, इसके अलावा भुज के रीजन में भी, क्योंकि यहाँ पर भी रीएक्टिवेटेड फॉल्ट्स आ गई हैं। इसके बाद से जोन फोर होती है, जोन फोर के बाद zone three and all that आप देख सकते हैं। देख सकते हैं कि दिल्ली भी आपका जोन फोर में पड़ रहा है, जो कि हाई सिस्मिक जोन है। ये हाई सिस्मिक जोन क्यों है? ये ट्रिमर्स ही हैं बेसिकली, जो हिमालय में जनरेट होगी, ऐसा तो है नहीं केवल हिमालय तक ही रह जाएगी, थ्री डी फिगर है, हर डायरेक्शन में जाएगी। तो हर डायरेक्शन में जाने के कारण जो भी हिमालय के पेरिफेरल में होगा वहां पर इस तरीके की प्रॉब्लम फेस होगी ही होगी। इसी कारण से दिल्ली, इनफैक्ट यूपी का भी जो वेस्टर्न और नॉर्दर्न पार्ट है वो भी सेम Earthquake फेस कर सकता है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है Tsunami. Tsunami में कुछ फिजिक्स इन्वॉल्व है, इस फिजिक्स को भी आप लोग थोड़ा सा समझ लीजिए, इंपॉर्टेंट है। थोड़ी सी यहाँ पर वेव थ्योरी के बारे में हम लोग बात करेंगे, तरंगों के बारे में बात करेंगे। तो जो हमारी Tsunami होती है बेसिकली वो ओशन में आती है, दिस इज फॉर श्योर, क्योंकि यहाँ पर एक तो लार्ज अमाउंट ऑफ मतलब कि वॉल्यूम ऑफ वाटर चाहिए होता है पहली चीज़, दूसरी चाहिए होती है डेप्थ, गहराई, और जो स्पीड होती है, स्पीड ऑफ वेव, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है डेप्थ के। अब इसका क्या मतलब है और कैसे मतलब है, देखिए। सपोज ये मान लेते हैं हमारा लैंड है और यहाँ से फिर हमारा ओशियन है, तो ये हमारा कॉन्टिनेंट हो गया और यहाँ पर हमारा ये ओशियानिक बेल्ट हो गया। This is our oceanic belt, basalt की बनी है, और ये कॉन्टिनेंटल बेल्ट जो कि ग्रेनाइट की बनी है। ये मान लेते हैं कि हमारा ओशियन की वाटर लेवल है, this is suppose water level. High tide line obviously इसके ऊपर होगी ज्वार, और लो टाइड लाइन भाटा इसके जस्ट नीचे होगा, ये लो टाइड लाइन हो जाएगी। आगे अगर देखें तो यहाँ पर जो वेव चल रही होंगी वो ऑब्वियसली इस तरीके से मान लेते हैं कि वेव चल रही है, इनकी वेलोसिटी है, और ये यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक कॉमन है क्योंकि इन सब की हाइट जो है वो सिम बराबर है, एच है। इनकी स्पीड मान लेते हैं कि we speed है, we speed से आगे चल रही हैं, लेकिन जैसे ही आगे बढ़ेगी वैसे ही इसकी डेप्थ घटते आ रही है, घटते आएगी तो ऑब्वियसली इसकी स्पीड भी घटते जाएगी। तो यहाँ पर जो इसकी स्पीड है वो कुछ V one, V two, V three, V four ये होते जा रही है, और जहाँ पर we one ज़्यादा है, we to ज़्यादा है, we three ज़्यादा है, सबसे कम जो है वो we four हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पर वन टू थ्री फोर इस तरह से मैं लिख दे रहा हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए। अब देखिए जैसे जैसे आगे बढ़ेंगी ऑब्वियसली पीछे सपोज एक वेव आ गई, मान लेते हैं ये वाली वेव है जो कि आगे बढ़ रही है, ये वेव आगे बढ़ेगी, आगे बढ़ेगी, आगे बढ़ेगी, आगे बढ़ेगी तो इसकी स्पीड क्या है, कम होते आएगी, कम होते आएगी तो जो पीछे वाली वेव होगी ऑब्वियसली इस वेव के ऊपर में इस तरीके से टॉपल करती जाएगी, इस तरीके से टॉपल करती जाएगी। तो जो हाइट ये होती वो एक्चुअल में बढ़ करके इतनी हो गई है क्योंकि आगे वेलोसिटी कम होते जा रही है। तो एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि ट्रेन्स ऑफ वेव बन जाएँगी और इसकी टॉपलिंग हो जा रही है, ये टॉपल हो जा रहे हैं, टॉपलिंग हो जा रही है, और इस टॉपलिंग के कारण से इसकी जो height of the water level है ये हाइट काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी और इस हाइट के कारण से ऑब्वियसली हमें एक बड़ी Tsunami देखने को मिलेगा। और ये Tsunami फिर ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा स्पीड में भी आ रही है अब, क्योंकि पीछे वाली वेव की तो स्पीड अपनी है ही। इस स्पीड के कारण से आगे जा कर के फिर और जितना ज़्यादा डिजास्टर मचा सकती है उतना ज़्यादा डिजास्टर मचाएगी। तो ये थी इस पूरे के पूरे Tsunami के पीछे की फिजिक्स जो आपको ध्यान में रखनी है। आगे अगर हम लोग देखें और थ्योरी पे आ जाएं अगर, तो Tsunami एक जापानीज वर्ड है जिसका मतलब होता है हार्बर वेव। चूंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अर्थक्वेक्स आती रहती हैं, डेप्थ कम होती जाती है, इसी कारण से यहाँ पर हमें इस तरीके की Tsunami देखने को मिलती रहती है। This is very common. किस किस एरिया में कॉमन है? जापान हो गया या फिर फिलीपींस हो गया या फिर साउथ ईस्ट एशिया के जितने भी एरियाज हैं। Tsunami एक series of long wavelength wave है, अभी हम लोगों ने देखा। आप इसे ट्रेन्स ऑफ वेव भी बोल सकते हैं, ट्रेन्स ऑफ वेव समझने के लिए एक लार्ज बॉडीज में, क्योंकि यहाँ पर दो चीज़ें चाहिए होती हैं, जैसा कि ऑलरेडी मैंने बताया, एक वॉल्यूम चाहिए होती है, दूसरी डेप्थ भी चाहिए होती है। Of large scale caused by major disturbance above और below the water level due to displacement of large volume of water. Clear? इन्हें कम कभी-कभी इसे टाइडल वेव भी बोला जाता है, क्योंकि obviously waves according to the depth change होती रहती हैं। और ये मून और सन के इंटरप्ले के दौरान में जो होती हैं, इनकी जो वेव होती हैं, जैसे high tide line, low tide line, same वही ज्वार भाटा का ही केस है यहाँ पर।
Earthquake 2004 में जो Tsunami आई थी या फिर वोल्केनिक इरप्शंस, ये सारी की सारी रीजंस होती हैं। लैंडस्लाइड हो गया, जैसे कि Earthquake यहाँ पर हो गया, लैंडस्लाइड हो गई या फिर वोल्केनिक इरप्शन हो गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट रीजंस होती हैं, जैसे अंडरग्राउंड एक्सप्लोजन या फिर कोई भी अटैक किया गया है, कोई भी टेस्ट किया गया है, जैसे हाइड्रोजन टेस्ट या एटॉमिक बॉम्ब टेस्ट, जितने भी टेस्ट किए जाते हैं वो भी ओशन में ही किए जाते हैं। मेटेरोलाइट इम्पैक्ट हो गया, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रीजंस होते हैं, कॉजेज होते हैं Tsunami को जन्म देने के लिए। सबडक्शन जोन जो भी साउथ ईस्ट एशिया के हैं ये भी Tsunami को ही जन्म देते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं कि जो भी पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के अलोंग में आएगा, ओशियन के अंदर, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में ओशियन के अलोंग आएगा, वहां पर हमें Tsunami टाइप की चीज़ देखने को मिल सकती है। सेम वही चीज़ यहाँ पर बोला भी गया है। मैकेनिज्म के बारे में अगर बात करें तो ऑलरेडी हालांकि हम लोगों ने देख लिया मैकेनिज्म किस तरीके से बन रही है। तो मेगा थ्रस्ट Earthquake मतलब कि बहुत ही खतरनाक हाई लेवल का Earthquake अगर आ रहा है, ये एक sudden displacement of the sea bed कर सकता है। अब ये क्या चीज़ है, देखिए सपोज मान लेते हैं कि हमारी जगह है, यहाँ पर वाटर लेवल साइलेंट पड़ा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन Earthquake आ गया। Earthquake आएगा तो सीधी सी बात है प्लेट की ब्रेकिंग हो जाएगी, यानी जार को टेढ़ा कर दिया गया। अब क्या होगा, जार ऐसा तो रहेगा नहीं, क्यों? अरे ग्रेविटी तो अभी भी यही लग रही है, तो it will readjust and it will, the water will be, जो वाटर लेवल है वो इस तरीके से चला जाएगा। तो जो एक्चुअल में ऐसा था, यहाँ पर वाटर ये चला गया, खत्म हो गया, और ये वाटर यहाँ पर आकर के फिल हो गया। तो एक तरीके से यहाँ पर क्या हुआ, वाटर की जो डेप्थ की जो रीबैलेंसिंग है वो स्टार्ट हो गई, और इसी रीबैलेंसिंग के कारण से जो डेप्थ ऑफ the ocean है वो चेंज हो गया, और उसके चेंज होने के कारण से आपको Earthquake चीज़ें मिल जाएंगी, क्योंकि वेलोसिटी चेंज हो गई, वेलोसिटी चेंज होने के कारण से आपको सिस्टम मिल जाएगा। As the subducting plate plunges beneath the less dense plate, जो कि प्लेट टेक्टोनिक के लिए बहुत ही नॉर्मल सी बात है, ये एक स्ट्रेस बिल्ड करता है और ये फिर अल्टीमेटली प्लेट मार्जिन या फिर कह लीजिए कि जो भी प्लेट नीचे जा रही है उसके कारण से फिर अपहीवल होता है और अल्टीमेटली ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ द वाटर और फिर अल्टीमेटली Tsunami आ जाती है। केवल और केवल प्लेट टेक्टोनिक को अलग अलग वर्ड्स में लिख दिया गया है, या इनफैक्ट आप बोल सकते हैं कि ये जो जार वाला जो एग्जाम्पल है सेम उसी चीज़ को यहाँ पर वर्ड्स में लिख दिया गया है। 2004 में एक Tsunami आई थी जो कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक थी, सुमात्रा, इंडोनेशिया, इनफैक्ट हमारे इंडिया की भी साउथ इंडियन स्टेट्स को काफ़ी ज़्यादा ये क्षति पहुंचाया था। इनफैक्ट वेस्ट बंगाल के एरिया, उड़ीसा के एरिया, इनमें भी काफ़ी क्षति हुई थी। Marine volcanic eruption can generate impulsive force, ये तो ऑलरेडी आपको पता ही है।
During a submarine landslide equilibrium sea level is altered by sediment moving along the floor of the sea, और ये ग्रेविटेशनल फोर्स आगे फिर इसको बढ़ा देता है। तो यहाँ पर देखिए सेल्फ एक्सप्लेनेटरी चीज़ है, कुछ भी ऐसा बताने की चीज़ नहीं है। मैकेनिज्म में ये जितने भी कॉजेस फैक्टर्स हैं उनको एक एक्सप्लेनेशन दिया जा रहा है। जो मोस्ट डिस्ट्रक्टिव होते हैं वो extra territorial objects on the earth पे फॉल करते हैं। मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हैं यहाँ पर डेंसिटी थोड़ी सी ज़्यादा है, वहाँ पर आते हैं। मैकेनिज्म ऑफ Tsunami को यहाँ पर आप फेस भी कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वाटर लेवल कम हो गई है, यहाँ पर डेप्थ में चेंज आ गई और अल्टीमेटली ये जो वेव्स हैं आगे बढ़ते आ रही हैं। इसके बढ़ने के कारण यहाँ पर टॉपलिंग स्टार्ट हो गई। This is the area जहाँ पर टॉपलिंग स्टार्ट हो गई है और इस टॉपलिंग के कारण से यहाँ पर हाइट काफ़ी ज़्यादा होती जाएगी। हाइट ज़्यादा होती जाएगी तो देखिए यहाँ पर डिजास्टर मचाना शुरू कर दिया गया। क्लियर? तो gravity acts to return the sea surface to its original shape, ripples then race outward, वही पीछे पीछे जो होती हैं वो रेस स्टार्ट हो जाती हैं वेव्स की और अल्टीमेटली ये काफ़ी हाइट ले लेती है। और ये जो शैलो वाटर था फिर वो एक बड़े हाइट वाले वाटर के एरिया में अपने आप को ट्रांसफ़र कर लेता है और इस तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन से हमें Tsunami टाइप की वेव जनरेट हो जाती है। स्पीड जब भी घटता जाएगा तो हाइट बढ़ती जाएगी और यही चीज़ यहाँ पर बता दिया गया है। Sometimes the sea level seems to be first draw up beneath. जैसे क्या होता है कई बार पहले ये रिसीड करती है वाटर, वाटर जो होती है वो पीछे चली जाती है, जो बीच एरिया होता है वो खाली होते जाता है। तो लोग क्या है जो कुछ ज़्यादा ही एडवेंचरस होते हैं वो एडवेंचर के दौरान में देखते हैं कि यार बहुत सारी सीप या फिर बहुत सारे छोटे-छोटे, अ, जो सी मिनरल्स, ओशियन मिनरल्स होते हैं या फिर मछलियाँ होती हैं वो दिखना शुरू हो जाती हैं। लोग एडवेंचरस विद्युत जामवाल बन करके चले जाते हैं अंदर में और फिर अल्टीमेटली Tsunami का शिकार हो जाते हैं। तो इसलिए हमेशा ह्यूमन रहिए, मूवीज़ आर मूवीज़, मूवीज़ और रियल लाइफ में कोई आपस में इंटरेक्शन नहीं है। In some cases there are several great waves separated by intervals. Clear? तो these are the thing जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। आगे देखें अगर कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं Tsunami की, हालाँकि प्रॉपर्टीज़ जो है वो थोड़ी सी फिजिक्स ओरिएंटेड ही हैं और वो फिजिक्स ऑलरेडी हम लोगों ने अभी देख लिया है। तो बेसिकली जो इसका मेन रीज़न है एंड the physical reason या फिर कह लीजिए जो फिजिक्स बिहाइंड it already हम लोगों ने इसको डिस्कस कर लिया है। तो जो वेव क्रस्ट एंड ट्रफ है, मतलब कि यही चीज़ जो तरंगों का इस तरीके से आता है, ये हाई और लो अलग-अलग पॉइंट पे डेप्थ के हिसाब से होता रहता है, यही इसकी प्रॉपर्टी है। वेव हाइट आपको पता ही है, वेव एम्पलीट्यूड कितना ज़्यादा ये जो होती है एम्पलीट्यूड ले रहा है। Clear? Okay, now next thing, wave period एक इंटरवल को कंप्लीट करने में कितना ज़्यादा समय ले रहा है, वेवलेंथ कितना ये इसका वेवलेंथ है, एक वेव को कंप्लीट करने में कितनी दूरी तय कर रहा है। वेव फ्रीक्वेंसी ये भी आपको अगेन पता ही होगी कि फ्रीक्वेंसी क्या चीज़ होती है।
तो this is the thing. Tsunami के लिए थोड़ी सी और अगर बात करें तो wave tsunamis are a series of wave of very very long wavelength period. They are different from the wind generated क्योंकि ये डेप्थ ओरिएंटेड और वेलोसिटी डेप्थ इंटरैक्शन के बेसिस पे होता है। ये बिहेव करती हैं as a shallow water wave because of their long wavelength. The rate of energy loss of a wave is inversely related to wavelength. ये भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं इजीली। जैसे वेलोसिटी अगर डेप्थ से रिलेटेड है तो यहाँ पर आप इनवर्स रिलेशन अगेन यहाँ पर आप निकाल सकते हैं। क्लियर? आगे देखें तो दो they travel at high speed in deep water और फिर अल्टीमेटली धीरे धीरे शॉर्ट होते आती हैं क्योंकि ये डेप्थ के ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं। Tsunami that occurs thousand metre drop deep in water has a speed of more than 350 kilometre. कुत्ता भौंक रहा है। Tsunami waves are not noticed by ship far out at sea. The amplitude is negligible when compared with their uh, wavelength and hence the wave go unnoticed in deep ocean. तो हमें पता नहीं चल पाता है क्योंकि अगेन वहाँ पर कुछ खास ऐसा चेंज नहीं होती है क्योंकि जो स्पीड है बेसिकली वो डेप्थ पे डिपेंड करती है और वो डेप्थ चेंज नहीं हुई है। 2004 Tsunami के बारे में अगर देखें तो देखिए ये Tsunami या हार्बर वेव जो होती है इंडियन ओशियन में भी 26 दिसंबर 2004 को आई थी। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी और ये हुई थी क्योंकि Earthquake आया था सुमात्रा के नियर बाई एरिया में, वहीं पर एपिसेंटर था, वहीं से Earthquake आई और अल्टीमेटली पूरा का पूरा प्लेट डिस्टर्ब हुआ और अल्टीमेटली Tsunami आ गई थी। मैग्नीट्यूड ऑफ Earthquake जो है काफ़ी हाई था। Indian plate went under the Burma plate and there was a sudden movement of sea floor. ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं वो प्लेट टेक्टोनिक से ही रिलेटेड है, जिसके बारे में ऑलरेडी आप जानते ही हैं, इसके बारे में कुछ अलग से डिस्कस करने की कोई बात नहीं है। मोर और लेस जो चीज़ें हैं वो प्लेट टेक्टोनिक को जो हम लोगों ने फिजिक्स डिस्कस किया उसी के साथ में रिलेट करके यहाँ पर चीज़ें लिखी गई हैं। तो आप इसे पढ़ सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं और अंडरस्टैंडिंग करना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। आगे अगर बात करें तो Tsunami travelled at speed of eight eight hundred kilometre per hour, काफ़ी स्पीड ज़्यादा है। देख सकते हैं आप कि कमर्शियल एयरक्राफ्ट से भी ज़्यादा है या कंपेरेबल है। इंदिरा पॉइंट जो इंडिया में है that mark the southern most point of the India got completely submerged, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाइट थी। देखिए as the wave moved from earthquake epicentre from Sumatra towards the Andaman Sea and Sri Lanka, the wavelength धीरे धीरे डिक्रीज होती गई एंड फिर अल्टीमेटली इसकी स्पीड भी जो होती है 700 टू 900 के नियर अबाउट में थी और ये घट करके 70 किलोमीटर प्रति घंटा पे चली गई। इस तरीके से बहुत सारे लोग बेघर हो गए थे, बहुत सारे लोग डेथ हो गई थी, तो काफ़ी ज़्यादा एक डिजास्ट्रस पॉइंट था। इंडिया में अगर बात करें कौन कौन से स्टेट्स प्रभावित थे इससे, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Kerala, Pondicherry and Andaman Nicobar. In fact parts of West Bengal, Bangladesh तो खैर अपना अलग कंट्री हो गया, उड़ीसा, ये भी एरिया जो थे जो थोड़े इम्पैक्ट हुए थे।
देख सकते हैं आप कि यहाँ पर किस तरीके से Earthquake जनरेट हो रही है और Earthquake जनरेट होने के कारण से ट्रिमर्स कहाँ तक फैल रही हैं, मैप में आप देख सकते हैं। इस ट्रिमर का पूरा इफेक्ट श्रीलंका, इंडिया के भी coastal parts, Bangladesh, Myanmar, Thailand, Java, Sumatra जो इंडोनेशिया का पार्ट है, यहाँ पर भी पूरी तरीके से आया था। और इस तरीके से यहाँ पर वेव जनरेट होती है और वेव जनरेट होने के कारण से फिर अल्टीमेटली हमें Tsunami देखने को मिलती है। इस Tsunami के बाद से काफ़ी ज़्यादा एक वर्ल्ड लेवल पे मीटिंग्स हुई। Tsunami को डिज़ास्टर कहा गया और डिज़ास्टर के लिए ह्योगो प्रोटोकॉल, फिर ह्योगो के बाद में फिर सेंडाई प्रोटोकॉल ये बनाया गया, जो कि एक इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड प्रोटोकॉल है। इस प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग में इंडिया ने भी अपना डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट डिफाइन किया 2005 में, और उस डिज़ास्टर मैनेजमेंट के थ्रू तीन लेवल पे, national level disaster management, state level disaster management और district level disaster management team बनाई गई। उसकी एक अपनी एक फोर्स बनाई गई, डिजास्टर रिलीफ फोर्स, एक फंड बनाया गया। और उस पूरे सिस्टम के दौरान में, इस पूरे सिस्टम के साथ में जितने भी डिजास्टर्स हैं, चाहे वो लैंडस्लाइड हो, चाहे वो Earthquake हो, चाहे वो Tsunami हो, चाहे कोई फ्लडिंग हो, किसी भी तरीके के डिजास्टर, उससे कैसे हेल्प करना है, कैसे एक्ट करना है, कैसे प्रिवेंट और मिटिगेट करना है, इन सारी की ट्रेनिंग दी गई। और इस तरीके से हम लोगों ने पूरा का पूरा हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट सिस्टम ऑर्गेनाइज किया। इस सिस्टम के साथ साथ हम लोगों ने एक सिस्टम और बनाया जो वार्निंग सिस्टम था। Tsunami के लिए जिस तरीके से हम लोगों ने Tsunami वार्निंग सिस्टम बनाए, Earthquake के लिए इसी तरीके से बनाया, साइक्लोन के लिए इसी के तरीके से बनाया। तो लगातार हम जैसे Earthquake का तो लगातार यूज़ करते रहते हैं वार्निंग सिस्टम का, एसएमएस के थ्रू बता दिया जाता है, न्यूज़ में पब्लिश कर दिया जाता है। इसके साथ ही साथ में Tsunami की वार्निंग भी भेज दी जाती है। जब भी साइक्लोन आता है तो वार्निंग जनरेट कर दिया जाता है, लोगों को वहाँ से हटा दिया जाता है कुछ समय के लिए। और जब फिर Tsunami या फिर साइक्लोन्स वगैरह ये सब चली जाती है तो फिर अल्टीमेटली वापस लोग अपने जगह पर आ जाते हैं। तो ये जो वार्निंग सिस्टम होती है काफ़ी ज़रूरी चीज़ है, अदरवाइज़ हमें काफ़ी ज़्यादा ह्यूमन लॉस देखने को मिल सकती है। Earthquake can not be predicted, ये बल्कि केवल शॉर्ट इंटरवल पे हम लोग इसको वार्निंग सिस्टम दे सकते हैं, क्योंकि पी वेव या एस वेव जैसे ही हमें सिस्मोग्राफ पे लोकेट की जाती है वैसे ही हम लोगों को एक आइडिया लग जाता है और हमें केवल फ्यू मिनट्स होते हैं हमारे पास एक्ट करने के लिए और फटाफट एरिया को वैकेट कराने की, वैकेट तो नहीं लेकिन एक सेफ पोजीशन पर लोगों को बोल दिया जाता है कि आप चले जाइए, अदरवाइज एक प्रॉब्लम हो सकती है। सारा सिस्टम 2004 के बाद से ही स्टार्ट किया गया था। 1965 में हालांकि अर्ली वार्निंग सिस्टम स्टार्ट किया गया था national oceanic and atmospheric administration के द्वारा, लेकिन ये उतना कुछ खास था नहीं।
ये डेवलप किया गया था डार्ट सिस्टम के दौरान में। DART means deep ocean assessment and reporting of tsunami. लगातार आपको इसका नाम करंट अफेयर्स में मिलता रहा होगा। Each gauge has a very sensitive pressure recorder on the sea floor और इस तरीके से डेटा को रिकॉर्ड करके Tsunami को देखा जाता है, इस पर ऑब्जर्व किया जाता है। सैटेलाइट बेस्ड होती है और इस पूरे के पूरे सैटेलाइट को हम लोग स्टडी करते हैं और इस स्टडी के द्वारा हम लोग प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं कि आखिर में क्या सिस्टम चल रही है। इस पूरे के पूरे सिस्टम को हवाई और कुछ छोटे-छोटे आइलैंड्स पर एस्टैब्लिश किया गया है ताकि हम इस चीज़ को कंटिन्यूअस स्टडी करते रहें। इस पूरे के पूरे डेटा के बेसिस पे हम लोग वार्निंग सिस्टम जनरेट कर देते हैं और लोगों को फिर बचा लेते हैं। तो ये थी आज की पूरी की पूरी थ्योरी। Earthquake और Tsunami का हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया। इसके अलावा अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है या कोई क्वेरी डाउट होती है तो obviously you can reach us by using these media sources. अपने जितने भी क्वेरी होते हैं आप उसको ईमेल करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जियोमैग्नेटिज्म टॉपिक के साथ। Till then good bye and thank you so much.